Gcf of 45 and 75 using prime factorization method बहुत आसान तरीके से समझने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई अन्य वीडियो नहीं देखना पड़ेगा, तो इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। देखो दो स्टेप hcf के लिए, gcf के लिए। पहला, इसके हम फैक्टर करेंगे, इसके भी फैक्टर करेंगे। प्राइम फैक्टर करने के लिए हम अपना प्राइम नंबर से डिवाइड करते हैं। तो देखो यहाँ पे 2 का डिवाइड ना इसमें हो रहा है ना इसमें हो रहा है। मैं 3 के पास गया तो यहाँ पे इसमें 3 का डिवाइड कितना 1 5 टाइम हो रहा है। इसमें अगेन 3 का डिवाइड हो रहा है, देखो 5 टाइम, 5 में 5 का डिवाइड 1 टाइम। तो ये आ गया आपके 45 के फैक्टर। इसके फैक्टर करते हैं। देखो इसमें आपका 3 का डिवाइड हो रहा है कितना, 2 टाइम और 5 टाइम। अगेन देखो इसमें 3 का डिवाइड नहीं हो रहा है लेकिन 5 का डिवाइड हो रहा है कितना, 5 टाइम। 5 में 5 का डिवाइड आपका 1 टाइम। तो यहाँ पे इसके फैक्टर क्या मिल गया हमें, 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 5। और यहाँ पे 75 के हमें फैक्टर क्या मिल गया, देखो 3 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 5। हमें यहाँ पे क्या चाहिए अपना दोस्तों, gcf चाहिए। तो इसमें देखो पहला स्टेप कंप्लीट हो गया फैक्टर करने, ठीक है। दूसरा स्टेप, दोनों के कॉमन फैक्टर लेना है, यानी ऐसा फैक्टर जो यहाँ भी है यहाँ भी है। अगेन देखो इनका मल्टीप्लाई आपको यहाँ पे क्या देता है, gcf देता है। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं, इसका फुल फॉर्म से क्या होता है, ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर, यानी आप कॉमन फैक्टर को याद रखो, ऐसा फैक्टर जो दोनों में है उनको लेना है, मल्टीप्लाई करना है, gcf आएगा। Thank you. Surendra Khilery YouTube पर सर्च करें, अन्य मस्त मस्त वीडियो देखें।